नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। उज्जैन में है सप्त सागर, कहीं चढ़ाते हैं खीर तो कहीं मालपुआ। आइए जानते हैं क्या है ये परंपरा। उज्जैन धार्मिक नगरी है। यहाँ ऐसी कई परंपराओं का पालन किया जाता है जो कहीं और देखने को नहीं मिलती है। ये ऐसी परंपरा है सप्त सागर की यात्रा की। परंपरा केवल अधिक मास में देखने को मिलती है। उज्जैन में कई धार्मिक परंपराओं का पालन किया जाता है। आज हम आपको ऐसी ही धार्मिक परंपरा के बारे में बता रहे हैं। उज्जैन में अलग-अलग स्थानों पर सात तालाब हैं जिन्हें सप्त सागर कहा जाता है, जिनका वर्णन स्कंद पुराण आदि ग्रंथों में मिलता है। वैसे तो यहाँ प्रतिदिन पूजा पाठ की जाती है, लेकिन अधिक मास के दौरान एक ही दिन में सात यानी सप्त सागरों की परिक्रमा करने की परंपरा है। इस दौरान इन सागरों में कुछ खास चीजें चढ़ाई जाती है। मान्यता है कि ऐसा करने से शुभ फल मिलता है और जीवन के सभी कष्ट भी दूर होते हैं। आगे जानते हैं कि किस तालाब में कौन सी चीजें चढ़ाई जाती है। एक, पहले सागर का नाम है रुद्र सागर। महाकाल मंदिर और हरसिद्धि मंदिर के बीच स्थित है। यहाँ नमक, सफेद कपड़े और चांदी के नंदी अर्पण करते हैं। दूसरा सप्त सागर में है पुष्कर सागर। ये महाकाल मंदिर से कुछ ही दूरी पर नलिया बाखल में स्थित है। यहाँ पीले वस्त्र और चने की दाल चढ़ाई जाती है। तीसरा सागर है नई सड़क पर क्षीर सागर। यहाँ साबूदाने की खीर और बर्तन चढ़ाए जाते हैं। चौथा सागर है गोवर्धन सागर। ये निकास चौराहे पर स्थित है। यहाँ माखन मिश्री, गेहूं और लाल कपड़े चढ़ाने का विधान है। पांचवा सागर है उज्जैन शहर से लगभग चार किलोमीटर दूर ग्राम उंडासा में स्थित रतन सागर। यहाँ पंचरत्न महिलाओं के श्रृंगार की सामग्री और महिलाओं के वस्त्र चढ़ाने की परंपरा है। छठा सागर है प्राचीन राम जनार्दन मंदिर के पास स्थित है विष्णु सागर। भक्त यहाँ पंचपात्र, ग्रंथ, माला आदि चीजें चढ़ाते हैं। सातवां सागर है इंदिरा नगर के नजदीक पुरुषोत्तम सागर। यहाँ चलनी और मालपुआ अर्पित करते हैं। अधिक मास में ही क्यों करते हैं सप्त सागरों की परिक्रमा? अधिक मास तीन साल में एक बार आता है। इसे मल मास भी कहते हैं। धार्मिक दृष्टि से इसका विशेष महत्व है। जब भी अधिक मास होता है तो श्रद्धालु सप्त सागरों की परिक्रमा जरूर करते हैं।
मान्यता है ऐसा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। अधिक मास में भगवान विष्णु से संबंधित है, इसलिए इस महीने में किए गए धार्मिक कार्यों का फल कई गुना होकर मिलता है। यही कारण है कि अधिक मास में सप्त सागरों की परिक्रमा की जाती है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।